डियर स्टूडेंट्स ये आपका टेंथ क्लास का नेक्स्ट श्लोक है फाइव। हरित तरुणाम ललित लतानाम माला रमणीया कुसुमा अवली समीर चालिता स्यात में वर्णिया नवमालिका रसालम मिलिता रुचिरम संग, संगमनम। आगे शुचिपर्यावरणम्। तो इसका जो अन्वय है, अन्वय देखो आप, इसका अन्वय है कि मैं हरित तरुणाम ललित लतानाम माला रमणिया, मैं मेरे हरित तरुणाम, हरित होता है हरे, तरुणाम तरु क्या है वृक्ष, और ये षष्ठी विभक्ति का बहुवचन लगा है कि मैं हरित तरुणाम मेरे हरे वृक्षों, ललित लतानाम ललित सुंदर, लतानाम लताओं की, माला रमणीय, रमणीय क्या होता है सुंदर, मन को हरने वाली। तो क्या है कि मेरे हरे वृक्षों और सुंदर लताओं की माला रमणीय हो। कवि इसमें क्या कामना कर रहा है, क्या इच्छा कर रहा है कि हमारा पर्यावरण कैसा हो, तो मेरे हरे वृक्षों और सुंदर लताओं की माला रमणीय हो। फिर है समीर चालिता कुसुमा अवली वर्णिया स्यात, कि समीर, समीर क्या होता है हवा, पवन, कि समीर चालिता हवा के द्वारा या पवन के द्वारा चलाई गई कुसुमा अवली, कुसुम क्या होता है फूल, कुसुमा अवली मतलब फूलों की पंक्तियां, वर्णिया स्यात, वर्णीय क्या होता है चुनना, चूज करना, वर्णीय स्यात कि चुनने योग्य हो, कि हवा के द्वारा चलाई गई फूलों की पंक्तियां सुंदर हो, सॉरी वर्णीय हो या चुनने योग्य हो, कि मेरे हवा के द्वारा जो चलाई गई जो कुसुमों की जो मतलब फूलों की जो पंक्तियां हैं वो कैसी हो, चुनने योग्य हो। फिर ये मिलिता कि मिलती हुई नवमालिका, नवमालिका क्या होता है आपका चमेली का पेड़, कि मिलती हुई चमेली और आम, रसाल क्या होता है आम, रुचिरम सुंदर, संगम होता मिलन, स्यात हो, कि मिलती हुई चमेली और आम का सुंदर संगम हो, मिलती हुई चमेली के वृक्ष या मिलते हुए चमेली के वृक्ष और आम का सुंदर संगम हो। शुचिपर्यावरणम् की पर्यावरण पवित्र हो और शुद्ध हो, हमारा पर्यावरण कैसा हो, कवि क्या कामना करता है। फिर से देखो एक बार कि मेरे हरित या मेरे हरे वृक्षों का और सुंदर लताओं की माला सुंदर हो या रमणीय हो और हवा के द्वारा चलाई गई फूलों की पंक्तियां चुनने योग्य हो, कि मिलती हुई चमेली और आम के वृक्ष का संगम सुंदर हो या सुंदर संगम हो, मिलते हुए चमेली और आम के वृक्ष का सुंदर संगम हो।
फिर नेक्स्ट बेटा आपका श्लोक नंबर सिक्स। अये चल बंधो खग कुल कलरव गुजित वन देशम पुर कलरव सभ्रमित जनेभ्य धृत सुख संदेशम। चाक चिक्य जालम नो कुरियात जीवित रस हरणम। क्या क्या इसमें? कुरियात जीवित रस हरणम। शुचिपर्यावरणम्। तो अई चल बंदो खग कुल कलरव गुंजित वन देशम पुर कलरव सभ्रमित जनेभ्य धृत सुख संदेशम। चाक चिक्के जालम न कुरियात जीवित रसहरणम। तो इसका अन्वय देखो आप। इसका अन्वय कि अई बंदो कि अरे मित्रों, बंधु क्या होता है? बंधुजन, मित्र और दोस्तों। तो अई बंधो कि अरे मित्रों, खग पक्षी, कुल होता है समूह, कलरव कलरव होती है आवाज़ उनकी, कि है मित्रों, पक्षियों के समूह की आवाज़ से गूंजित, गूंजता हुआ वन देशम, जंगल का क्षेत्र, कि है मित्रों, पक्षियों के समूह से, पक्षियों के समूह की आवाज़ से गूंजते हुए जंगल के क्षेत्र में चलो। तो इसमें जो शहरी लोग होते हैं, शहरों में जो लोग रहते हैं महानगरों में, उनके लिए कभी क्या कहना चाहता है कि कभी उनको कहाँ ले जाना चाहते हैं, वो बोलते हैं कि हे मित्रों, पक्षियों के समूह से या पक्षियों के समूह की आवाज़ से गूंजते हुए वन प्रदेश में चलो या जंगल के क्षेत्र में चलो। फिर है पुर कलरव सभ्रमित जनेभ्य, पुर कलरव पुर शहरों की आवाज़ में या शहर की शोर में भ्रमित लोगों के लिए सुख का संदेश धारण करो। ठीक है, पुर कलरव मतलब शहर का कलरव जो होता है, शोर होता है, कि शहर के या महानगरों के शोर में भ्रमित जनेभ्यो लोगों के लिए, जनेभ्य ये लगा आपका चतुर्थी विभक्ति का बहुवचन, लोगों के लिए धृत धारण करो, सुख संदेशम सुख का संदेश, कि शहरों की या शहरों के शोर में भ्रमित लोगों के लिए सुख का संदेश धारण करो। कि जो आप शहरों में जो लोग रहते हैं उनके लिए आप क्या करो कि जो शहरों के शहरों में भ्रमित लोग होते हैं, उनके शहरों के शोर में भ्रमित जो लोग हैं उन लोगों के लिए क्या करो आप, एक सुख का संदेश धारण करो। फिर है चाक चिक्के जालम जीवित रस हरणम नो कुर्यात, कि चाक चिक्के जालम कि चकाचौंध से भरी धरती या चकाचौंध से की दुनिया, चकाचौंध मतलब कि जहाँ हर जगह शहरों में जैसे लाइट्स और चकाचौंध करने वाली दुनिया जैसे मतलब शहरों का जो वातावरण है, वो चकाचौंध से भरा हुआ जो दुनिया है कि जीवित रस हरणम, कि चकाचौंध से भरी हुई दुनिया हमारे जीवन के रस को हरण ना कर पाए, कि जो शहरी जो वातावरण है, चकाचौंध से शुभारंभ से भरा हुआ जो वातावरण है, वो हमारे जीवन के वास्तविक रस को ना चुरा पाए। कि जो शहरों में जो लोग रह रहे हैं, उन, उन शहरों में जो लोग रह रहे हैं, वो शहरी जीवन को ही रसपूर्ण मानते हैं। तो कि जो शहरी जो जीवन है, वो हमारे जो जंगलों का जो प्राकृतिक वातावरण है, इसका रस ना चुरा पाए। हाँ नेक्स्ट देखो आप लास्ट श्लोक कि प्रस्तर तले लता तरु गुल्मा न भवन्तु पिष्टा, पाषाणी सभ्यता निसर्गे स्यात् न समाविष्टा, सयात न अलग है, सयात न समाविष्टा, मानवाय जीवनम काम्ये न जीवन मरणम शुचिपर्यावरणम्। ठीक है, प्रस्तर तले लता तरु गुल्मा न भवन्तु पिष्टा, पाषाणी सभ्यता निसर्गे स्यात् न समाविष्टा, मानवाय जीवनम काम्ये न जीवनम मरणम शुचिपर्यावरणम्। तो इसका देखो आप अन्वय, इसका जो अन्वय आपका सेवन में, लता तरु गुल्मा प्रस्तर तले पिष्टा न भवंतु, कि लता लता क्या होती है आपकी बेल, कि लता वृक्ष और झाड़ियां, गुल्मा होता है झाड़ियां, कि लता वृक्ष और झाड़ियां पत्थर के तले ना पिसे। ठीक है, कि जैसा मतलब आपका शहरी जीवन हो रहा है, सारे जगह क्या है कि शहर बन रहे हैं, नगर बन रहे हैं, तो जो हमारा गांव का जो शहरी और सॉरी जो गांव का जो जीवन है, जहाँ पर क्या होती है, बेल होते बेलें होती है, लताएं होती है, वृक्ष होते हैं और झाड़ियाँ होती है, कि जो ये सब चीज़ें हैं, लता तरु और झाड़ियाँ, ये ऐसी चीज़ें पत्थरों के तले ना पिसे, कि इनके ऊपर शहरों का निर्माण, भवनों का निर्माण ना हो। फिर पाषाणी सभ्यता निसर्गे समाविष्टा न सयात, कि पथरी पथरीली जो सभ्यता है, मतलब भवन निर्माण जो अब हो रहा है, तो क्या है, पाषाणी सभ्यता के निसर्गे समाविष्टा न स्यात्, कि जो हमारी ये पाषाणी सभ्यता है यह प्रकृति में समाविष्ट ना हो, कि पाषाणी सभ्यता प्रकृति में समाहित ना हो, कि जो मतलब कि सारे जगह शहरीकरण हो रहा है, तो जो ऐसा जो जीवन है, शहरीकरण है, मैं ऐसी कामना करता हूँ कि कहीं ऐसी आपदा ना आए, कहीं ऐसा कुछ ना हो जिससे कि हमारी ये सभ्यता प्रकृति में ना नष्ट हो, मैं ऐसी कामना करता हूँ। फिर है मानवाय जीवनम काम्ये जीवनम मरणम न। तो कभी इसमें क्या बोलते हैं कि मानवाय मनुष्य के लिए जीवनम काम्ये जीवन की कामना करता हूँ, जीवनम मरणम न, कि ना कि वो जीते जी मर जाएँ। तो कभी इसमें क्या इच्छा करते हैं, क्या क्या प्रार्थना करते हैं कि मैं मानव जीवन की जीवन या मैं मनुष्य के लिए जीवन की इच्छा रखता हूँ कि मनुष्य लंबे समय तक जिए, ना कि वो जीते जी मर जाएँ। तो इस फिर से देखो एक बार कि लता तरु, कि लता वृक्ष और झाड़ियाँ पत्थर के नीचे या शहरीकरण की इस दुनिया के नीचे ना पिसे और पाषाणी सभ्यता उसमें प्रकृति में समाहित ना हो, कि कहीं ऐसी आपदा ना आ जाए कि हमारा जो शहर है, ये सारा महानगर जो हमने बनाए हुए, कहीं ये प्रकृति में ना समा जाए, मैं ऐसी कामना करता हूँ। फिर है कि मैं मनुष्य के जीवन के लिए कामना करता हूँ, ना कि उनके जीते जी मरने के लिए। Thank you students.